नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का MANOJ ACADEMY पर। और CTET के एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। आपकी परीक्षा 16 दिसंबर को होगी, जिसके लिए एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं CTET की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो आप लोग जल्दी से जाइएगा, डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों कैसे डाउनलोड करना है दोस्तों, दो बड़े बदलाव आप लोगों के किए गए हैं इसमें, तो वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। CTET का एडमिट कार्ड जारी हो चुका है, अपने सेंटर को कैसे आप लोग पता करेंगे। लेकिन अगर आप लोग पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूं, यहां पर केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया है, जो कि आज ही किया गया है, जिसमें ई एडमिट कार्ड को संबंधित जो बातें हैं वो बताई गई हैं। तो इसमें ये कहा गया है दोस्तों, जो आपका एग्जाम है, जिनका एग्जाम 16 से 31 दिसंबर के बीच है, ध्यान दीजिएगा, जिनका एग्जाम सॉरी ऑनलाइन ड्यूरिंग 16 दिसंबर से 12 जनवरी के बीच चलिएगा। तो ये चीज़ें हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तों, जिनका एग्ज़ाम पहले फेज़ में है, ठीक है, तो वो अपना एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपका CTET का एग्ज़ाम जो होगा वो 16 दिसंबर से 12 जनवरी के बीच होगा, ये आप लोग देख सकते हैं। तो जिनका पहला फेज़ 16 से 31 दिसंबर है, तो आप लोग डाउनलोड कैसे करेंगे एडमिट कार्ड? दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइएगा, इन्होंने जो है जो पहले फेज़ में परीक्षा होने वाली है, इनके एडमिट कार्ड जारी कर दिए हैं। आप लोग जल्दी से जाइएगा, लेकिन आपको दो फेज़ में डाउनलोड करने पड़ेंगे, ध्यान दीजिएगा। एक तो आपको पहले फेज़ में पता लगेगा दोस्तों, इसमें आपको एग्ज़ाम सिटी का और आपको डेट का पता लगेगा, ठीक है। और दूसरे फेज़ में आपको आपके एग्ज़ाम सेंटर का पता लगेगा। और आपका जो एग्ज़ाम होगा, मान लीजिए आपका एग्ज़ाम 16 तारीख को है, तो आपका जो है 14 तारीख में आपका सेंटर का पता लगेगा, ठीक है। लेकिन आप लोग जो पहला वाला फेस है वो आज डाउनलोड कर सकते हैं, इसमें आप लोगों को पता लगेगा आपका सेंटर किस सिटी में गया है और कौन सी डेट में आपका एग्ज़ाम है, ठीक है। और दूसरे फेज़ में क्या पता लगेगा आपको, आपको पता लगेगा एग्जामिनर जो एग्ज़ाम होगा जहाँ पर आपका सेंटर है उसका आप लोगों को पता लगेगा, ठीक है। मेरे प्यारे साथियों, आप लोग कैसे डाउनलोड करेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है मैंने, वहाँ से जाकर डाउनलोड कीजिएगा। नहीं मिले तो MANOJ ACADEMY Telegram group join कर लेना, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। और इसमें ये कहा गया है दोस्तों, बड़े बदलाव ये हुए हैं कि पहले जो है आप लोगों को 7 से यानी कि 15 दिन पहले लगभग, और अगर 15 दिन भी नहीं तो 10 दिन पहले आप लोगों को पता लग जाता था कि आपका जो एग्ज़ाम है उस वाले कॉलेज में है। लेकिन परीक्षा आपकी ऑनलाइन होगी, जिसमें आपको केवल 2 दिन पहले पता लगेगा। और दोस्तों इसमें कहा गया है साफ साफ, the request of change of the examination city. अगर आप लोग रिक्वेस्ट करते हैं किसी मतलब CBSE से कि आपका जो सिटी है वो चेंज कर दिया जाए एग्ज़ाम का, तो दोस्तों इसमें साफ-साफ कहा गया है ये भैया एक आपका एग्ज़ाम है, कोई मनोरंजन का खेल नहीं है, ठीक है, सीधी सी बात है। तो एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकती, सकते हैं आप लोग जाकर अभी, आ, इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से जाइए जल्दी से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है।